नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस के प्रकोप को पूरी तरह काबू में लाने के लिए सरकार और प्रशासन अथक प्रयासों में लगा है। इसी कड़ी में कानपुर जिले में कोरोना को कंट्रोल करने के लिए पार्षदों को अहम जिम्मेदारी दी गई है। शहर के सभी 110 पार्षद अपने क्षेत्रों के कोरोना संक्रमित लोगों से वर्चुअल संपर्क बनाएंगे, उनको लगातार मॉनिटरिंग करेंगे। सभी मरीजों की जानकारी नगर निगम के कोविड कंट्रोल सेंटर को दी जाएगी। कोरोना संक्रमण को काबू में लाने के लिए पार्षदों को कड़ी निगरानी की कमान दी गई है। सभी वार्डों में पार्षद भ्रमण करते हुए लोगों को जागरूक करने का काम करेंगे। सभी 110 वार्डों में पार्षद द्वारा निगरानी करते हुए कोरोना सिम्टोमेटिक लोगों की सूची तैयार की जाएगी। जिले में कोरोना की तीसरी लहर से लड़ने के लिए स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन तैयारियों में जुटे हुए हैं। शहर के अलग अलग अस्पतालों में बच्चों के लिए इलाज में वार्ड बनाए जा रहे हैं। इसी क्रम में डफरिन अस्पताल में बच्चों के लिए 20 बेड का आईसीयू अस्पताल बनाया जाएगा। इसके लिए एक अलग बिल्डिंग तैयार की जा रही है। इसके लिए शासन ने 115.23 लाख रुपए का बजट रखा है। निर्माण कार्य अगस्त तक पूरा कर लिया जाएगा। Bureau report, IPN।